बारत में प्रारंबिक सिक्षा किसी भी देश में प्रारंबिक सिक्षा देश की मूलता आधार बुर्शीला होती है जिसके उपर आगे की सिक्षा व्यवस्ता का आधार निर्भर करता है अत्वा प्रारंबिक सिक्षा का पहला चरण अत्वा पहला स्टप होता है आथा देश की सिख्षा व्यवस्ता को व्यापक मजबूत एवं उन्नत शील बनाने के लिए हमें प्रात्मिक स्थर की सिख्षा व्यवस्ता को उन्नत बनाना होगा कि प्रात्मिक सिख्षा किसी भी इस देश की सिख्षा व्यवस्ता का आधार होती आता देश की सिख्षा वस्ता को व्यापक उन्नत शील मजबूत बनाने के लिए प्राणबिक सिख्षा की सिख्षा का विकास करना उसको उन्नत बढ़ाना होगा केजी सयदेन ने अपनी पुस्तक प्रॉब्लम्स ओफ एजुकेशन रिस्ट्रक्षन इन इंडिया में कहा की प्रात्मिक सिख्षा के व्यापक आधारवन नियोजी त्विस्ता के अधाव में हम अपनी आर्तिक संस्कृतिक प्रस्सामाजिक कार्चमता में व्रिद्धि करने की तथा अपने स्थर को उचा उठाने की तथा जनता को विवेकपूर सिख्षा देनी के आशा नहीं कर सकते हैं सथनतता से पूर प्रात्मिक सिख्षा चॉल्स वुड घोशना पत्र चॉल्स वुड ने 18-24 निश्वी में प्रात्मिक सिख्षा से सम्बंदित एक गोशना पत्र जारी किया जिसमें कंपणी ने अपने प्रात्मिक सिख्षा का दाइत विग्ड़ान किया इस खोशना पत्र में प्रात्मिक सिख्षा के लिए निम्ने सुजाद दिये गया जैसे सरकार हलका बंदी ववस्ता के अनुसार विद्धाले स्थापित करे पहले से चल रहे विद्धाले की सरकारी साहता प्रदान की जाए तता उनमें सुधार किया जाए नेजी संस्थानों को धन उपलब्ट कराकर प्रसाहित किया जाए इस खोष्णापत के नियम इतने कठोरते कि उन पर अमल कर नहीं हो सका लॉर्ड स्टेनली खोष्णापत इस खोष्णापत में प्रात्मी सिख्षा से सम्मंदित निम्न सिफार्शे की गई सरकार प्रात्मी सिख्षा का दायत वगरान करे प्रात्मी सिक्षा को तरदाइत इस्थानी संस्ताव को प्रदान किया जाए। सहायक अनुदान ववस्ता को उच्छे सिक्षा छीते तक सीमित रखा जाए। सिक्षा प्रसार के लिए कर ववस्ता लागू की जाए। हंटार रायोग निंप्राथिमिक शिट्ट्रार पर्षे श्चाह ने सुधार के लिए इसीघेड़ा। प्रात्मिक सिख्षा के लिए विद्याले निच्छक छेतर में एक सूल की स्थापना की जाए लॉट करजन का सिख्षा से समंदित प्रस्ताओ प्रात्मिक सिख्षा बच्चों को उनकी मातरभाशा में प्रदान की जाए प्रात्मिक स्थर पर अध्यापकों को प्रसिक्षा प्रदान किया जाए, इस्थानी स्थरों के स्कूलों और नीजी छेत्र के स्कूलों को सायता राश्ची प्रदान की जाए, गुपाल कृष्ण गोखले ने वर्ष 1910 में सरकार से प्रात्मिक स्थर के बारे में सिवारिश क प्रात्मिक सिख्षा के लिए गैर सरकारी अधिकारियों ने एक आयों का गठन किया जो सिख्षा से समधिता अक्रे उपलब्द करा है पूरे देश में प्रात्मिक सिख्षा निशिल्ट प्रदान की जाए परंतु प्रतम विश्विद्य की वज़ा से यह प्रस्ता पारिट हो सका लेकिन वर्ष 1921 में प्रात्मिक सिख्षा पर अधिक ध्यान दिया गया सिख्षा नीती पर करिदा निवन पिषड़े वर्ग को निशुल के प्रावन बेग सिक्षा देने के लिए आवशक कदम उठाएं कि हार्टेंग समीती इस समीती ने भी प्रात्मी सिक्षा की महत्ता पर बल दिया लेकिन अनिवारता या श्रीगता प्रसार को अनुचित बताया मुल्द सिक्षा की वर्दा योद्ना की नाम से जाना जाता है इस योद्ना के नेमले के प्रावधान थे पहला राष्ट्री सिक्षा व्यवस्ता के प्रतम साथ वर्ष निशुल के वह अनिवार होने चाहिए तता यह सिक्षा मातरबादशा में दी जाए दूसरा कक्षा 2-7 तक की सिक्षा क माद्यम हिंदी होना चाहिए जन सर्जेंट को भारती सिक्षा में सुधार लाने के लिए एक प्रस्ताव तयार करने के लिए नियुक्त किया गया वर्ष 1945 में इन्हों ने अपना प्रस्ताव के इंद्री सिक्षा सलाकार परिशत के सामने प्रस्तूत किया जिसमें प्रात्मिक प्रात्मिक सिक्षा के लिए प्रसिक्षी अध्याब को निक्त की जाए निरिक्षन के लिए अधिकारियों को निक्त किया जाए बुनियादी सिक्षा को कनिष्ट कक्षाओं का माध्यम बनाया जाए उच्छ माध्मिक सिक्षा जो 11-17 वर्ष्ट के बीच की आयू में चुने क छियुदान के लिफा, अपनी सिख्षा वबस्तां परिवर्टन किया क्योंकि सरजेट एंट छोईनों ने बुनियादी सिख्षा की बहुत सी विशेषटा को अपना लिया था और इसके साथ परमपरागत और बुनियादी सिख्षा देवनों के ढाचे को सुविकार कर लिया आथा बहुत से राजी ने परंपरागत प्रात्मिक विद्याले खोली जिसमें अनिवार रूप से बुनियादी विद्यालों को ग्रामे छेतरों में खोला गया सुतंता के बाद सविधान निर्माताओं ने सिख्षा पर ध्यान के इंदित कर उसे सविधान में स्थान प्रदान कर राज्यों को सिख्षा के लिए तदाइत बनाए जिसमें सविधान राज्यमिया अपेक्षा करता कि राज्य सिख्षा प्रदान करने के लिए आवशक वा अधा व्याम कहाए तहा हम नेया कह सकते कि स्वतनता के उपरान्थ भारत में प्रात्मी स्ख्षा गारत का संब्धर में बहुत सारी कदम उठाए गये ताह उसे विवाजन एक स्थान प्रधान किए गया शातारीत्वू सुपरेंजों को सिंधों 60 सुशी से निकाल कर स송वथती सूची में शामीत कर दिया गया हम जिसमें सिंधों को प्रदान करने का दायद्वہ संघ राज दोनों का हो गया आफ आए सभीदान में सिख्षा से संबंदित अनुखेड 26 21 1 प्राथ्मी सिख्षा का अधिकार 28 कुछ सेक्सिक संस्थानों में धार्मिक सिख्षा का धार्मिक उपासना में शाप्मिन होने की सुतनता 46. कुछ दशाओं में काम, सिख्षा और लोग सायता पाने का अधिकार 46. छे वर्षे से कम आयोगे बच्चों की सिख्षा एवं सुरुआती बश्पन की देखवाल है तू प्रवधान 46. अनुस उठी जाती और जन जाती और अन्य कमजोर वर्गों के लिए सेख्षिक और आर्थिक हितों का समर्दन 46. माता पिता का करता वे होगा कि 614 वर्ष तक के बच्चों को अच्छी सिख्षा दिलाने का प्रबंद करे 46. प्रात्मिक सिख्षा में सिख्षा की सुईदाएं बारत में प्रात्मिक सिख्षा का सर्व भौमी करण वर्तमान भारती समाज में सभी नागरिक सिख्षा प्राप्त नागरिक होंगे इसके लिके नवरा सरकार ने काफी प्रयाज भी किये विश्व में सबसे बड़ी प्राविक सतर की सिक्षा प्रणा ली है परैंद तो स्कूल ना जाने वाले बच्चों का 22 प्रतेशत हमारे देश जबकि विश्व के कुल प्रावर्ण साख्षेरों का 30 परसेंट भाग भारत में है अता देश में सिक्षा के स्तर को सुधारने के लिए सरकार दरस्तभी के लिए सिक्षा लक्ष रखा गया जिसके अंतरगर 6-14 वर्ष के बालक तथा 15-35 वर्ष के प्राण को शामिल किया गया है अता प्रात्मिक सिक्षा का लक्ष 6-14 वर्ष के बालकों को सिक्षित करना है की निर्ख शर्टा कम करना निर्ख शर्टा में कमी लाना चौदा वश की आयों तक के सभी बच्चों को प्राइंबिक सिख्षा प्रदान करना अनुप चारिक वाप चारिक सिख्षा कारिक्रमों के माध्यम से प्राइंबिक सिख्षा का स्तर पूरा होने तक उनकी सार्व्या पक्ता भागेदारी निश्चित करना, सिक्षा को बनाए रखने के अवसर उपलब्द कराना, आधारिक सरशना का विकास करना जो इस्तुरियों को अधिकार प्रदान कर सके और सिक्षा को इस्तुरियों की समानता का साधन बनाना, सिक्षा के पाटिकरम को उन्नत बनाना, प् मुफ्त शिक्षा प्रदान कराएगा रास्टी सिक्षा नीती 1986 यह निश्चित किया गया कि किस्वी सदी में प्रवेश करने से पहले 14 साल तक के सभी बच्चों को संतोज जन गुर्वत्ता में मुफ्त वानिवार सिक्षा प्रदान की जाएगी उन्नी कृष्ण प्रस्ता 1993 इस देश में 14 वर्ष तक के प्रतेक शिश्चु के पास मुफ्त शिक्षा प्राप्त गराने का अधिकार होना चाहिए प्रात्मिक शिक्षा के लक्ष बउच दोजाद इन तक सिक्षा गरेंटिक केंडर विकल्पिक स्कूल में सभी बच्चि Heute स पूरिक स्कूल में होना बउच दोजाद दस तक सभी बच्चों की आठ साल की स्कूली शिक्षा पूरिकरना जीवन के लिए सिक्षा पर बल देते हुए संतों जन्र प्राइंबी सिक्षा पर जोर देना वर्ष 2005 तक प्राइंबी की स्थर पर और वर्ष 2010 तक प्राइंबी सिक्षा इस्थर पर सभी लेंगिक और समाजिक अंतराल को समाप्त करना सिक्षा कादिकार वर्ष 2002 में सविधान में किये गए 46 शशुदन के दारान 26 21 को सामिल किया गया इस अधिनियम के माद्यम से 6-14 वर्ष किया यूँ कि सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार सिक्षा पदान की जाने का मौलिक अधार बनाया गया इस अधिनियम में विवस्ता है कि प्रितेग बच्चों कोपूर कालिक संतों शुने को मिस्तरी प्रात्मिक सिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है यह सिक्षा उन्हें अप्टारिक विद्धार में दी जानी होगी जो आफशक नियमों और मांदंडों के अन्रूप स्थापित किये गए हो इस अधिनियम में सर्व सिक्षा बियान 6 विवस्ता है 46 शुदान अधिनियम 2002 और बच्चों के लिए मुफ्तिय और अनिवार सिक्षा अधिनियम 2009 एक अप्रेल 2010 से लागू किया गया प्राइन भी सिक्षा के सार्व मौमिकरण के संदर में नीती वर्स 1986 की राश्चे सिक्षा नीती में एक लक्ष जोड़ा गया जो अधिकम के आफशक इस तर तक बच्चों को पहुचाना था इससे पहले या केवल प्रात्मिक विद्यालों में सब बच्चों के प्रवेश और पढ़ाई पूरी होने तक प्रतिधारण के बारे में था सिक्षा नीती दौरा प्रात्मिक सिक्षा के सर्भोमी करण के लक्ष को प्राप्त करने के लिए त्रिकोडी करण कार विदी अपनाने की नीती बनाई गई जो इस प्रकार है पहला प्रात्मिक इस्तर पर बाल केंदित और किरिया कराब पर आधारित अधिगम प्रकरिया आधारित अभीपरित करने वाला वातवरन बनाना तथा पिछले आयोगो दारा प्रस्थावित बच्चों को अनुतिर ना करनी की नीती को जारी रखा जाए और विद्यालों में समय तता अवकाशों को बच्चों की सुविदा के अनुसार समान जीत किया जाए विद्यालों में प्रात्मिक विद्यालों में आफशक सुविदा है जैसे कमरे सिख्षक तता अन्य सिख्षर समद्री का प्रबंदन करना जिसने सिक्षार विवस्ता में सुधार लाए जा सके और ये सब इस विदाय ओप्रेशन ब्लैक बोर्ड के माद्यम से देर देर प्रदान की जाएं सिक्षा के सारभॉमी करण के लिए गैर आपचारिक कारेकरम सुनिशित किया जाएं प्रात्मिक सिक्षा के सारभॉमी करण के मार्ग में आने वाली बादाय या असमनता हैं सतंता प्राप्ति के बाद प्रात्मिक सिक्षा को निशलक वा अनिवार प्रदान करने का प्रावदान सविदान में कर दिया गया फिर भी पूरे देश में अपेक्षिय सफलता प्राफ ना हो सकी। लेकिन जब वर्ष 64 का सिक्षा का चौथा समिलनाजित हुआ तो नीन में प्राफ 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 प्रांतियां समनता है जहां एक और सविधान में वर्णित अनिवार सिक्षा के प्राफधान को केरल दमिल पश्य मंगाल में अपेक्षिय सफलता मिली वहीं दूसरी और भिहार, राजिस्तान, मद्य प्रदेश जैसे राज्यों में सिक्षा को अपेक्षिय सफलता नहीं मिल सकी। जिससे प्रांतिया सफलता है देखने को मिली। मिली कुझ जिलों में सिक्षा का प्रतिशा अधिक ता, कुझ जिलों में कम था, समान में विबिन वर्गों में मद्य साख शर्ता में प्रतिशा में भिन था, लड़के वा लड़के के मद्य आसमान था, आसमान था, आसमान था को कम करने के लिए किये गए सुझाओ, इन र राजियों को आरतिक साहता प्रदान कर स्थित्य को सुधाराजाएं। शिक्षा में पिछडे राजियो में शिक्षा के लिए प्रजार पसार किया जाएं। बालक बालिकाओं के प्रवेश के लक्ष अलग लग निधारित किया जाएं लड़कियों के लिए सिक्षा की नुशल को वस्ता की जाएं जन जाती छेत्रों में सिक्षकों को प्रसिक्षित करके नियुक्त किया जाए जन संक्या के बिखराओ वले छेत्रों में अध्यापिकी विध्यालों की स्थापना की जाए प्रवेश की समस्या है साविधान में अनिवार सिक्षा के प्रवधान होने के बावजूद भी नियमने कारणों से प्रगामिय चेतर के बच्चों में परवेश की समस्या विदमान है पहला समाजी कुरितिया जैसे बाल विवा, पर्दा, प्रथा, आदी, विद्यालेों की दूरी, समाजी उदासी इंता, अभी वावकों में सिक्षा के प्रथी उदासी इंता, सिक्षा धिकारियों की गरामिट छेतरों में सिक्षा के प्रथी उदासी इंता, प्रवेश की समस जिख्षा के प्रती जायुतार लाई जाए, चात्रों की अने समस्य आहें। अधा हम यह कह सकते कि सुतंता से पूर भायत में प्रात्मिक सिक्षा में भी बहुत सारे बदलाओं किये गए बहुत सारे प्रस्ताओं दिये गए परन्तु सुतंता के उपरान प्रात्मिक सिक्षा में बहुत सारे सुजाओं दिये गए बहुत सारी समीती पारित की गए जिस झाल झाल